हेलो friends, आप सबका मेरे channel food fest with family and friends में स्वागत है। आप आज हम बनाएंगे सत्तू की खस्ता करारी कचौड़ी आटे से बनी हुई। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। सत्तू की कचौड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप आटा, उसमें हमें डालना है आधा चम्मच या स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच अजवाइन जिसे हथेलियों की सहायता से रगड़ लेंगे, और हमें लेना है दो चम्मच देसी घी। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से दोनों हथेलियों से। इससे आटे में लम्स नहीं रहेंगे। फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम आटा गूंथ लेंगे। इसे पूड़ी के आटे की तरह या उससे हल्का सा सॉफ्ट गूंथ लेना है। इसे हम जितना ज़्यादा मलेंगे कचौड़ियाँ उतनी ही अच्छी बनेंगी। फिर हम थोड़ी देर के लिए इसे ढक कर रख देंगे। तब तक इसकी फिलिंग की तैयारी करते हैं। इसके लिए हम लेंगे लगभग आधा कप सत्तू, जिसे हम छलनी से छान लेंगे। ये सत्तू भुने हुए चने को पीसकर बनाया जाता है, इसीलिए ये कच्चा नहीं रहता। इसे अक्सर लोग गर्मियों में पानी में घोलकर शरबत की तरह भी पीते हैं। सत्तू मार्केट में आसानी से मिल जाता है, पर यह जितना फ्रेश होगा इसका टेस्ट और खुशबू उतनी ही अच्छी होगी। इसका पैकेट एक बार खोल लेने पर इसे फ्रिज में रख देने से यह जल्दी ख़राब नहीं होता है। फिर हम इसमें डालने वाली सामग्री तैयार करेंगे। हमें लेनी है दो हरी मिर्च, एक मीडियम साइज का प्याज, चार पाँच कली लहसुन की, हरा धनिया और आधा नींबू। लहसुन का पेस्ट बना लेना है। प्याज, हरी मिर्च और हरा धनिया चॉप कर लेना है। अब हम सत्तू में डालेंगे घर का बना हुआ मिर्च का अचार या आम के अचार का एक टुकड़ा, और अचार में जो तेल होता है ऊपर में वो एक या दो चम्मच। अचार ज़्यादा पुराना ना हो।
पर अगर हमारे पास घर का बना अचार नहीं है तो हमें लेना है पचफोरन। पचफोरन जो पांच चीज़ों से बना होता है, जीरा, सौंफ, मेथी, अजवाइन और कलौंजी, जो कि पैकेट में मिल जाता है। अगर वो भी नहीं है तो हम लेंगे आधा आधा चम्मच जीरा, सौंफ, अजवाइन और कलौंजी। इन्हें हम थोड़ी देर के लिए तवे पर रोस्ट कर लेंगे और कलौंजी छोड़कर बाकी चीज़ों को क्रश कर लेंगे। कलौंजी हम साबुत ही डालेंगे और उसमें हम एक या दो चम्मच सरसों का कच्चा तेल डाल देंगे। या फिर पचफोरन का सामान हम एक कांच के जार में डालकर उसमें ज़्यादा सा तेल डालकर भी भर के रख सकते हैं। वह बिल्कुल अचारी तेल की तरह हो जाता है। मेरे पास अचार में ज़्यादा तेल नहीं था, इसीलिए मैंने यही तेल यूज़ किया है। मैंने आपको बहुत सारे ऑप्शन बता दिए हैं, आपको जो अवेलेबल है आप वो लें। फिर हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच या स्वादानुसार नमक और लहसुन का पेस्ट और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें चॉप की हुई सामग्री डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि सबका टेस्ट एक दूसरे में मिल जाए। ये देखिए, इस तरीके से बंधा सा होना चाहिए। ये मसाला बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होना चाहिए। इसी टाइम पर हम इसे टेस्ट करके देखेंगे। अगर नमक कम है तो ज़्यादा कर लेंगे और ज़्यादा है तो थोड़ा सत्तू डाल के सही कर लेंगे। फिर हमें इसमें डालना है नींबू का रस, इसे भी फिर हम मिक्स कर लेंगे। तो हमारा सत्तू मसाला तैयार है और आटा भी तैयार हो चुका है। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। फिर हम एक कढ़ाई में तेल गर्म करने आंच पर रख देंगे और आटे के पेड़े बना लेंगे। और उसको इस तरीके से थोड़ा सा आटा लगाकर उंगलियों की सहायता से कटोरी नुमा बना लेंगे और आधा चम्मच के लगभग फिलिंग भरेंगे। मतलब फिलिंग इसमें आधी ही रहे, आधा खाली रहना चाहिए, जिससे कि ये आसानी से बंद हो जाए। और इसको हम हल्का सा फिलिंग को दबाकर तब बंद करेंगे इस तरीके से। और हम इसमें हल्का सा सूखा आटा लगाकर इस तरीके से भरते जाएंगे।
और हल्का सा सूखा आटा लगाकर हल्के हाथ से इसको बेल लेंगे और गर्म तेल में एक एक करके धीरे से डालते जाएंगे और इसमें थोड़ी थोड़ी देर में अलटते पलटते रहेंगे। कचौड़ी डालने के बाद उसको ऊपर से थोड़ा सा हिलाएंगे, जिससे कि वो ऊपर से भी पकती रहे और पलटने के बाद फूल जाए। एक एक करके हम इसमें कचौड़ियों को डालते जाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें अलटते पलटते रहना है। ये हमारी पूड़ियाँ तैयार हो, हो रही हैं और हम इनको निकालने से पहले कढ़ाई में थोड़ी देर इस तरीके से रखेंगे, जिससे कि इनका एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में ही निकल जाए और टिश्यू पेपर लगाकर प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारी कचौड़ियाँ तैयार हो चुकी हैं और ये रही हमारी गर्मा गर्म खस्ता और करारी कचौड़ियाँ। ये आप भी खाइए और घर में सबको खिलाइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।